नबसकार दोस्तों स्वागत थे आपका Wi-Fi Knowledge Road में जैसा कि दोस्तों आप लोगो जानते हैं कि UP DLET का result आ चुका है चतुर्ष समेश्टर का और result में दोस्तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं, ऐसे छातर हैं, जिनके result में बहुत सारी problem देखने को मिली है एक दोस्तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है ज्यादा था रिजल्ट में जिसमें किसी किसी सब्जेक्ट में जो मार्क्स होते हैं सब्जेक्ट का जहां पे अंक लिखा होता है वहाँ पे SR लिखकर आ रहा है और नीचे रिजल्ट स्टॉप्ड लिखकर आ रहा है दोस्तो बहुत सारे बच्चे परिशान है कि ये SR है क्या तो दोस्तो आज वीडियो इसी पर हम बना रहे हैं और इसमें क्लियरली आपको समझाने वाले हैं कि SR क्या होता है क्योंकि ये एक new code है और इस code का मतलब बहुत सारे लोग clear नहीं बता बा रहे हैं और इसकी detail आपको कहीं मिलेगी नहीं तो इसलिए बहुत important हो जाता है और सारे लोग परिशान हैं बच्चे परिशान हैं तो मैंने सोचा कि इस पे एक वीडियो बनाई जाए तो दोस्तों आप अगर इस चैनल पे नए हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए क्योंकि इस चैनल पे बहुत सारी important carrier से related वीडियो अपलोड की जाती हैं जो आपके जीवन को बदलने के लिए अति उत्तम साबित हो सकती हैं तो दोस्तों आते हैं SR के matter पे दोस्तों जो SR लिख रहा है SR की कई वज़ा होती है एकदम exact वज़ा ना तो board बताता है ना तो कोई सरकारी संस्था बता रही है लेकिन कुछ possibility और कुछ जो बाते हैं इससे निकल कर आई हैं वो ये हैं कि SR लगने का मतलब ये है कि हो सकता है कि आपके copy आपके role number का दो copy वहाँ पे मिल गई हो आप ही के role number जैसी दो copy मिल गई हो इसवज़ से SR लिख रहा है या पिर दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि हो सकता है कि आपके copy से कोई छेट छाड़ हूई हो इस वज़़े से भी SR लिख सकता है या ऐसे लोग जो जिनके copy में रिजल्ट में SR 100 हो सकता है या फिर दोस्तों कॉपी के साथ कुछ न कुछ गलत हुआ है या कॉपी अवेलेबल नहीं हो पा रही होगी या फिर कॉपी का सिरियल नमबर नहीं मैच कर रहा होगा तो SR लिख रहा है दोस्तों ये दो तीन पॉसिबिल्टी है एकदम exact कोई नहीं बता रहा है दोस्तों लेकि जो तीन चार पॉसिबिल्टी ये निकल कर आई है SR का मतलब यही होता है इन में से कोई ना कोई पॉसिबिल्टी तो है और उसी वज़े से आपका SR यहां पर लिख रहा है इसको correct करने के लिए भी कुछ उपा हैं दोस्तों जो कि मैं अगले वीडियो में बताऊंगा कि कैसे इसको correct कराया जा सकता है तो फिलहाल के लिए SR की जो possibility थी उसको मैंने बता दिया है इन तीन चार possibility में से हो सकता है हर किसी का SR लगने का कारण अलग-अलग हो सकता है कोई जरूरी नहीं के SR लिख रहा है तो exact सबके लिए एक अही वज़ा हो सकती है सबके लिए अलग-अलग वज़ा हो सकती है तो दोस्तों आप खुद गेस कर लीजिए कि आपके copy के साथ क्या हो सकता है ठीक है उस possibility के basis पे वो रोका गया है तो दोस्तों इस वीडियो I hope कि आपको बहुत पसंद आये होगी काफी helpful होगी होगी थोड़ा सा आपके मन का भार कम हुआ होगा मिलते हैं कैसे और interesting वीडियो में तब तक के लिए फिर्दे की गेराईयों साबका बहुत बहुत धन्यवाद